चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 71 की। क्या कह रहे हैं 71? कोई व्यक्ति 3250 रुपए के ऋण के भुगतान के लिए प्रथम मास में 20 रुपए देता है, उसके उपरांत प्रत्येक मास के भुगतान में 15 रुपए की वो वृद्धि कर देता है। ऋण के पूर्ण भुगतान में उसे कुल कितने मास मतलब कितने महीने लगेंगे वो हमें ज्ञात करना। चलिए देखते हैं। देखिए 3250 टोटल उसको चुकता करना है। पहले महीने में वो देता है कितना, 20 रुपए। सेकंड महीने में देगा कितना, पहले जितना दिया था उससे 15 ज्यादा मतलब 35 रुपए। तीसरे महीने में देगा कितना, जितना पहले दिया था उससे 15 ज्यादा मतलब कितना, 50 रुपए। चौथे महीने में देगा जितना दिया था उससे 15 ज्यादा मतलब कितना, 65 रुपए। इस तरीके से ये गाड़ी चलती रहेगी कब तक, जब तक ये जो रुपए है कितने ना हो जाए, 3250 रुपए। तो आप देख सकते हैं ऐसे लिखना तो पॉसिबल नहीं है, काफी लंबा चौड़ा हो जाएगा। तो दूसरा हम तरीका यहाँ लगा लेते हैं। ये एक तरह से समांतर श्रेणी चल रही है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, जिसमें आप देख सकते हैं पहला पद है 20, फिर है 35, फिर है 50, फिर है 65 और लास्ट वाला पद कौन सा होगा, लास्ट वाला पद होगा 3250। ये टोटल आएगा लास्ट में आपके, ठीक है। तो हम देख सकते हैं इस समांतर श्रेणी का जो योग होगा वो योग का फॉर्मूला क्या होता है, n by two two A plus n minus one D, जहां ए होता है प्रथम पद जो कि मैं देख सकता हूं 20 है, योग जो कि 3250 रुपए होना चाहिए, ये टोटल आएगा 3250, ठीक है। तो ये 3250 पद कितने हैं वही तो हमें निकालना है, टोटल कितने महीने लगेंगे इस तरीके से, ठीक है। और पहला पद क्या है 20, तो 2 का 20 से कितना 40, n का मान निकालना है। D होता है आपका सार्व अंतर, कॉमन डिफरेंस, जो कि देख सकता हूं सब जगह कितने का है, 15 का। बस इसको सरल कर लेते हैं। n का मान मतलब नंबर ऑफ टर्म्स आ जाएगी, ये कितनी बार लिखा जाएगा वो आ जाएगा, तो जितनी बार लिखा जाएगा वही महीनों की संख्या हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं फिर। देखिए इसको इधर लेकर आ जाते हैं, 3000 का 6000, 2050 का 500, तो 6500। n को अंदर डाल लें तो ये हो गया कितना 40n, वो हो गया 15n, ठीक है। और फिर ये आपके कितना माइनस का 15। अब आप देख सकते हैं कि ये 2 इधर आ गया, n अंदर जाएगा तो ये 40n होगा और ये अंदर जाएगा तो n into n, n square होगा एक तरह से, ठीक है। तो ये हो गया 15n स्क्वायर और ये 15n। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। 40n माइनस 15n अगर मैं करूँ तो कितना हो गया 25n, ठीक है। 25n हो गया, फिर 5 कॉमन ले लिया तो 5 से पैंसठ 13 बार कट गया, तो ये रह जाएगा 40n में से पहले तो 15n गया तो 25n बचा, फिर 25n का 5n 5 बार गया तो अंदर रह गया 5n प्लस ये कितना 3n स्क्वायर, क्योंकि इसमें से भी 5 बार गया, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व करना है, कर लेते हैं। <clears throat> एन कॉमन आ रहा है फिर से फाइव प्लस थ्री एन। अब दो तरीके हैं, या तो जो ये इक्वेशन लिखी हुई थी इसको सॉल्व करते हैं, द्विघात समीकरण है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, एक प्लस में आएगा एक माइनस में आएगा, तो माइनस वाला तो आंसर होगा नहीं, प्लस वाला ही होगा। या फिर हम ऐसा कर सकते हैं जो ऑप्शन दे रखे हैं उन ऑप्शंस को इसमें रखते हैं, जहां पर ये तेरह सौ आ जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं ऑप्शन। जैसे कि पहला ऑप्शन क्या आपका ट्वेंटी सिक्स, तो मैं ट्वेंटी सिक्स डायरेक्ट आपको नहीं करना है, सिर्फ आप यूनिट डिजिट देख लीजिए किसमें जीरो मिल रहा है, अगर मिल रहा हो तो फिर उसको पूरा सॉल्व कीजिए। तो अगर मैं ट्वेंटी सिक्स की बात करूं तो ट्वेंटी सिक्स इंटू थ्री, तो छह का तीन से करेंगे तो कितना होगा अट्ठारह, तो आठ बनेगा। फिर आठ और पांच को मैं जोड़ूंगा तो कितना होगा तेरह, तीन बनेगा। फिर बाहर ट्वेंटी सिक्स है, छह और तीन है, तो छह और तीन का फिर से गुणा करेंगे तो इकाई अंक कितना आएगा आठ आएगा, जबकि ये कितना आ रहा है जीरो, तो पहला ऑप्शन तो नहीं हो सकता। तो फिर हम देखते हैं जीरो ही लाना इकाई अंक, तो इसमें से बीस उठाकर देखते हैं क्या सही है क्या ये। देखते हैं यहाँ पर इसका इससे गुणा करेंगे, बीस का तीन से कर लेंगे तो बीस का तीन से करेंगे गुणा तो कितना हो गया ये साठ, फिर ये कितना है पांच और बाहर भी कितना है बीस, ये हो गया पैंसठ। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल आ रहा है, पैंसठ का डबल कर लेते हैं तो पैंसठ का डबल हो गया एक सौ तीस और ये जीरो तो तेरह सौ बन रहा है, इसका मतलब हमारा चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए ये था क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन। इसी क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन के साथ में मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की प्लेटफॉर्म बुक के बारे में, उसमें हमारा चैप्टर चल रहा है एस I and C आई, जिसमें हम देख रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और उसमें हम देख रहे हैं पार्ट नंबर एट, जिसका एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्या कह रहा है अगला सवाल देखिए। कमल ने छह हजार आठ सौ रुपए उधार के रूप में लिए जिनका ब्याज सहित दो समान वार्षिक किस्तों में भुगतान किया जाना है। यदि वार्षिक रूप में संयोजित ब्याज की दर साढ़े बारह प्रतिशत है तो प्रत्येक किस्त की राशि क्या होगी? जैसा कि क्वेश्चन ने बताया ही नहीं है कि ब्याज कौन सा है, तो सरल या चक्रवृद्धि दोनों में से कोई एक रहा होगा, तो हम इसको सरल ब्याज के हिसाब से कर लेते हैं। सरल ब्याज में किस्त वाले क्वेश्चन हम किस तरीके से किया करते थे, पहला सौ प्रतिशत, फिर ब्याज कितना है दर में साढ़े बारह, तो ये एक सौ बारह पॉइंट पांच प्रतिशत। तो टोटल कितना देना है उसको, उसको देना है सौ और एक सौ बारह, दो सौ बारह पॉइंट पांच प्रतिशत देना है। प्रतिशत में इतना देना और रुपए में कितना देना है छह हजार आठ सौ। तो एक प्रतिशत का मान कितना छह हजार आठ सौ बटा में दो सौ बारह पॉइंट पांच, हमें निकालना हर एक किस्त का मान, तो हर एक किस्त क्या है हंड्रेड परसेंट, तो ये सौ से हम गुणा कर देंगे, सौ का मान हमें निकालना, ये हटेगा तो जीरो और लग जाएगा, ठीक है। हो सकता है ये सीआई से कर रखा हो बुक में, लेकिन हम एसआई से कर रहे हैं क्योंकि इसने बताया नहीं है कौन सा ब्याज है, तो एसआई वाला हम ब्याज लगा रहे हैं, ठीक है। तो हो सकता है हम एसआई से कर रहे हो तो ऑप्शन ना मिले, और अगर एसआई से बुक में भी कर रखा है तो ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए, लेकिन जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो बकायदा लिखा हुआ रहेगा कि एसआई है या सीआई है, सरल ब्याज है या चक्रवृद्धि ब्याज। करते हैं इसको <clears throat> कैंसिल करें तो मैं इसको कर सकता हूं पच्चीस से चार बार चालीस हो गया, ये ये भी पच्चीस से चला जाएगा आपके, पच्चीस से चला जाएगा, ये दो सौ बारह है तो सबसे पहले पच्चीस से चला गया ये आठ बार, दो सौ हो गया, फिर कितना हो गया ये एक सौ पच्चीस, फिर पच्चीस से चला चला गया ये कितना पांच बार, ठीक है। तो अगर पचासी और पच्चीस का मल्टीप्लीकेशन कर लें तो ऐसा कुछ आ जाएगा। फिर ये पांच से कैंसिल हो रहा है, पांच से ये गया कितना आठ, और पांच से इसको कर लेते हैं तो ये पांच से हो गया एक, फिर कितना पैंतीस, तो ये सात, फिर सत्रह से इसको कर लेते हैं, कितनी बार चला जाएगा ये, सत्रह से ये चला जाएगा चार बार, आठ का चार से बत्तीस, बत्तीस सौ रुपये आ रहा है, जैसा कि ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, तो डेफिनेटली ये जो सॉल्व कर रखा है ये कर रखा होगा किससे, ये सीआई से कर रखा होगा, Compound Interest से, लेकिन क्वेश्चन में मेंशन नहीं है इसलिए हमने एसआई से किया, तो हमारा आंसर भी बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं सेवेंटी थ्री के बारे में, क्या कह रहा है सेवेंटी थ्री देखिए। अभिषेक ने पच्चीस हजार रुपए की राशि सोलह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से आठ वर्षों के लिए निवेश की है, उसे अवधि पूर्ण होने पर कितनी राशि प्राप्त होगी, ठीक है। मिश्रधन बताना है आपको, अगेन इसमें नहीं बता रखा है कि कौन सा इंटरेस्ट है, तो हम simple interest ही लेकर चल रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में आने पर मेंशन होता है ऐसा ही है या सीआई है। चलिए, पच्चीस हजार रुपए की राशि सोलह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से आठ वर्षों के लिए निवेश की है, तो अवधि पूर्ण होने पर कितनी राशि प्राप्त होगी, मतलब अमाउंट बताना है। अमाउंट होता है प्रिंसिपल जिसको हंड्रेड परसेंट मानते हैं हम, प्लस इंटरेस्ट, simple interest हम ले रहे हैं, तो देख सकते हैं सोलह प्रतिशत प्रति वर्ष है, आठ वर्ष है, तो इसका मतलब कितने परसेंट ब्याज मिलेगा, सोलह का आठ से हम गुणा कर लेते हैं, तो ये हो गया आपके अस्सी और छह का आठ से कितना हो गया अड़तालीस, तो अस्सी और अड़तालीस एक सौ अट्ठाईस परसेंट आपको क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। तो कुल मिलाकर कितना मिलेगा, दो सौ अट्ठाईस परसेंट आपका क्या होगा, अमाउंट होगा, मतलब मिश्रधन होगा। तो मैं देख सकता हूं पच्चीस हजार मूलधन है, सौ परसेंट की वैल्यू पच्चीस हजार है, तो एक का मान कितना होगा पच्चीस हजार बटा सौ, ये एक प्रतिशत का मान है, मुझे मान चाहिए दो सौ अट्ठाईस प्रतिशत का, तो गुणा कर लेते हैं, डबल से ये डबल गया, दो सौ अट्ठाईस का पच्चीस से गुणा करते हैं और जीरो लगा देते हैं, आठ का पांच से कितना चालीस, पांच का दो से दस और फिर चौदह, पांच का दो से दस और फिर कितना ग्यारह। ये हो गया आठ का दो से सोलह, दो का दो से चार और एक पांच, फिर दो का दो से कितना चार। तो ये हो गया आपके आंसर। एक जीरो तो ये लगेगा ही, फिर यहां से भी जीरो आ गया, छह और चार दस, पांच छह और सात, फिर चार और एक पांच, सत्तावन हजार, मतलब तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो रहा है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 73। बात करते हैं 74 की। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 74 देखिए, चक्रवृद्धि ब्याज में जमा की गई एक रकम तीन वर्षों के बाद छह हजार छह सौ नब्बे रुपए बनती है और छह वर्षों के बाद दस हजार पैंतीस रुपए हो जाती है। ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज है बोल रहा है तो ठीक है, तो ले लेते हैं इसको। तीन वर्ष के बाद में छह हजार छह सौ नब्बे रुपए बनती है, मतलब आपको अमाउंट दे रखा है तीन साल का, जो कि ये होता है। दर कितनी है नहीं पता, चलिए ठीक है। फिर छह साल का भी आपको अमाउंट दे रखा है कितना, दस हजार पैंतीस रुपए। तो छह साल का है तो घात कितनी होगी, छह, समय आता है तो उस छह को मैं तीन और तीन में लिख सकता हूं। तो मैं देख सकता हूं कि P hundred plus R upon hundred की पावर थ्री, उसकी वैल्यू हमें पता है कितनी है, छह हजार छह सौ नब्बे। तो इसका मतलब यहां पर हम वैल्यू रख सकते हैं, इसकी वैल्यू रख ली हमने छह हजार छह सौ नब्बे। फिर hundred plus R upon hundred का क्या क्यूब, इसकी वैल्यू भी यहां से देख सकते हैं छह हजार छह सौ नब्बे बटा में क्या आ जाएगा पी, क्योंकि हमें तो पी ही निकालना है। तो ये लीजिए छह हजार छह सौ नब्बे बटा में कितना पी, इसकी वैल्यू ले ली यहां से और इस पूरे की भी वैल्यू ले ली यहां से। पी निकालना है, पी इधर आ जाएगा दस हजार पैंतीस नीचे आ जाएगा, तो आंसर आ गया आपका छह हजार छह सौ नब्बे इंटू छह हजार छह सौ नब्बे बटा में दस हजार पैंतीस। प्रिंसिपल आ चुका है आपके सामने, अब इसको सॉल्व करेंगे और आंसर लेकर आ जाएंगे, जो कि आपको मिल जाएगा इन चारों ऑप्शन में से कोई भी एक। ठीक है, चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 74। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 75 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 75 देखिए, 1550 रुपए आंशिक रूप से 5% और आंशिक रूप से 8% साधारण ब्याज पर ऋण दिया गया। तीन वर्ष के बाद में कुल ब्याज है 300 रुपए, तो उधार दिए गए 1550 के जो 5 और 8% पर उधार दिए गए उनका रेशियो क्या होगा, निकाल सकते हैं आराम से। पहला भाग 5% पर, दूसरा भाग आठ प्रतिशत पर। कुल मिलाकर तीन सौ रुपए का ब्याज मिल रहा है तीन साल में, तो हर साल ब्याज कितना है? सौ रुपए का। किस पर है? पंद्रह सौ पचास पर। प्रतिशत में कितना है वो भी देख लेते हैं। ये कैंसिल हो रहा है बिल्कुल, फिर और कौन कैंसिल हो रहा है? पांच से ये जा रहा है बिल्कुल, पांच से ये जा रहा है बिल्कुल, और क्या जा रहा है? दो सौ बटा कितना बन गया ये इकतीस। ठीक है, पॉइंट में लेना चाहें तो पॉइंट में ले सकते हो और ऐसे ही रखें तो भी चल जाएगा। तो ये लीजिए रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गई कुल मिलाकर two hundred upon thirty one. Ratio ही लेना, अभी निकल जाएगा रेशियो, तो कर लेते हैं इसको। तो कितना हो जाएगा ये थर्टी वन है तो तीन से देखें तो तीन छंग अठारह, तो यही ज्यादा है, आठ माइनस तीन सौ बटा सॉरी दो सौ बटा इकतीस, इधर आ जाएगा दो सौ बटा इकतीस माइनस कितना पांच। थर्टी वन से थर्टी वन तो वैसे ही कैंसिल होना है, थर्टी वन का एट से कर लूं क्योंकि एलसीएम लूंगा थर्टी वन, इधर भी एलसीएम लूंगा थर्टी वन, फिर रेशियो में है तो थर्टी वन से थर्टी वन कैंसिल हो जाएगा। तो आठ से करेंगे तो ये हो गया आठ, फिर आठ सोलह चौबीस, फिर कितना है माइनस का दो सौ, तो ये आ गया फोर्टी एट। चलिए उधर पांच और पांच का तीन से पंद्रह, तो दो सौ माइनस आ रहा है कितना एक सौ पचपन, तो कितना रह गया आपके पास फोर्टी, ये हो जाएगा फाइव। कैंसिल कर लेते हैं इसको। किससे जा रहा है ये? ये डेफिनेटली जा रहा है आपका किससे, ये तीन से, तो ये हो गया आपका सोलह और ये हो गया कितना पंद्रह, सोलह अनुपात पंद्रह, मतलब चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट सेवेंटी सिक्स के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स देखिए, किस चक्रवृद्धि वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में अस्सी हजार रुपए, अस्सी हजार रुपए eighty eight thousand two hundred अट्ठासी हजार दो सौ रुपए हो जाएंगे यदि ब्याज सालाना जोड़ा जाता हो। चक्रवृद्धि ब्याज दर निकालनी, ठीक है, हो जाएंगे मतलब मिश्रधन दे रखा आपको, मूलधन ये रहा, दर हमें पता नहीं है लेकिन टाइम हमें पता है कितना, दो वर्ष, ठीक है, निकाल लेते हैं। कैंसिल होने के लिए तो ये लीजिए, ये कैंसिल हो रहा है, कैंसिल होने के लिए तो ये जा रहा है किससे, इसको कर लेते हैं चार से, तो चार से ये नहीं, इसको करते हैं हम दो से, चार सौ, ये किया दो से, चलिए तो चार सौ इकतालीस बटा में कितना है चार सौ, जो कि hundred plus R upon hundred का क्या है स्क्वायर है। तो मैं देख सकता हूं इधर स्क्वायर है तो इधर भी स्क्वायर होगा, किसका स्क्वायर होगा इनको देखकर पता चल रहा है ये होगा किसका, इक्कीस बटा बीस का स्क्वायर। तो दोनों तरफ घातें समान है इधर पावर है टू, इधर भी पावर कितनी है टू, तो दोनों तरफ घाते समान है तो आधार भी आपस में क्या होंगे, एक समान होंगे। तो वो आधार कितना दिख रहा है आपको इक्कीस बीस, और ये आधार कितना दिख रहा है आपको सौ प्लस आर बटा में सौ। तो ये गया पांच बार, पांच का उधर गुणा हो गया तो ये हो गया एक सौ पांच। आर निकालना है तो एक सौ पांच में से आप सौ कम कर लीजिए तो बचेगा पांच, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गई आपकी कितनी, फाइव परसेंट। यही पूछा था, जो कि हमारा ऑप्शन कौन सा है, चौथा बिल्कुल सही होगा। ये था सेवेंटी सिक्स। बात करते हैं सेवेंटी सेवन की। क्या कह रहा है सेवेंटी सेवन, देखिए एन वर्षों के बाद पांच प्रतिशत प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से राशि एवं मूलधन का अनुपात क्या होगा। चलिए एन वर्षों के बाद में पांच प्रतिशत प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से राशि और मूलधन का अनुपात पूछ रहा है। तो मूलधन मतलब अमाउंट, राशि मतलब प्रिंसिपल, पांच प्रतिशत है, ये लीजिए, समय कितना है एन वर्ष, तो ये लीजिए बीस और ये लीजिए इक्कीस। आगे आंसर तो हमारा ए अपॉन पी कर लूं तो ये हो गया ट्वेंटी वन की पावर एन अपॉन ट्वेंटी की पावर एन। अब आपको मिश्रधन और राशि का पूछा है या राशि और मिश्रधन, वो जरा देख लेते हैं। राशि एवं मिश्रधन का पूछा है तो राशि के बारे में बात करें, प्रिंसिपल ट्वेंटी एन है और मिश्रधन ट्वेंटी वन एन है, तो इसका मतलब ट्वेंटी एन और ट्वेंटी वन एन, ये आपका ऑप्शन सेकंड बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं सेवेंटी एट के बारे में। एक व्यक्ति ने एक बैंक में छह हजार रुपए पांच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर जमा किए। एक अन्य व्यक्ति ने पांच हजार रुपए आठ प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर जमा किए। दो वर्ष उपरांत उनके ब्याजों का अंतर क्या होगा। चलिए तो छह हजार रुपए पांच प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर जमा किए, अन्य व्यक्ति ने पांच हजार रुपए आठ प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर जमा किए। दो वर्ष के उपरांत उनके ब्याजों का अंतर, तो पहले साधारण ब्याज के लिए देख लेते हैं ऐसा ही कितना आ रहा है। ऐसा ही आ रहा है छह हजार रुपए है, पांच प्रतिशत है, दो वर्ष है, तो ये मिलने वाला ब्याज छह का पांच से तीस, तीस का डबल साठ और फिर जीरो एक, छह सौ रुपए का simple interest आपको मिल जाएगा। अब सीआई देख लेते हैं वो कितना है, तो सीआई के बारे में भी बात करते हैं। देखिए क्या होगा, सीआई छह हजार है आपका मूलधन, ब्याज की दर है पांच प्रतिशत, समय है दो साल, इसमें से फिर से इसको कम कर लेंगे तो आपका सी आई आ जाएगा। कुछ हो रहा है, ये हो रहा है बीस, ये हो रहा है इक्कीस, छह हजार तो ले लेते हैं हम बाहर, इक्कीस का चार सौ इकतालीस, ये कितना चार सौ, एलसीएम आएगा फिर उधर भी जाएगा तो हम देख सकते हैं ये डबल से ये डबल जीरो चला गया, ये चला गया पंद्रह बार, इकतालीस में से चालीस जाएगा, चार सौ इकतालीस में से चार सौ जाएगा, इकतालीस बचेगा, तो कितना हो गया पंद्रह इंटू इकतालीस, जो कि कितना हो जाएगा आपके पास, पंद्रह का चार से कर लेते हैं तो पंद्रह चौक साठ, फिर ये जीरो, फिर पंद्रह का एक से पंद्रह, तो छह सौ पंद्रह आ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि सी आई कितना आ रहा है आपके पास छह सौ पंद्रह रुपए, एस आई कितना आ रहा है छह सौ रुपए। तो क्या पूछ रहा है आपको, दो वर्ष के उपरांत उनके ब्याजों का अंतर क्या होगा। तो अंतर हम यहाँ देख सकते हैं कि ये बता रहा है कितना, पांच प्रतिशत। अच्छा इसको भी पांच प्रतिशत ले लिया, जबकि ये कह रहा है आठ प्रतिशत है, तो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है। ये पांच प्रतिशत सरल ब्याज के लिए था और चक्रवृद्धि ब्याज के लिए आठ प्रतिशत था। मैंने गलती से चक्रवृद्धि ब्याज में भी पांच ले लिया, तो उसको आठ कर लेते हैं, तो ये लीजिए आठ कर लेते हैं। और मूलधन भी छह हजार की जगह कितना है, पांच हजार है, तो ये लीजिए पांच हजार मूलधन, ये एक सौ आठ, ये सौ, ये वर्ग, और ये आ गया कितना पांच हजार। निकाल लेते हैं, तरीका तो वही है हमारे पास निकालने का। चार से चला जाएगा ये कितना पच्चीस, और ये चला जाएगा फिर चार से आपके कितना सत्ताईस। तो ये पांच हजार फिर से आप कॉमन ले सकते हैं। पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस होता है, ये पांच हजार बाहर जाएगा, एक बचेगा, तो ये छह सौ पच्चीस यहाँ पर आ गया। इसको हम काट सकते हैं, पच्चीस से ये गया पच्चीस बार, पच्चीस से ये गया पच्चीस का दो पचास, फिर पच्चीस से ये गया आठ बार। सत्ताईस का स्क्वायर कर लेते हैं, सत्ताईस का स्क्वायर जो होता है कितना होगा, जीरो चार, ये गुण पचास, सात का दो से चौदह और फिर अट्ठाईस, नौ आठ चार बारह, चार दो छह और एक सात, सात सौ उनतीस। चलिए सात सौ उनतीस में से छह सौ पच्चीस को कम करते हैं तो कितना रह जाएगा आपके पास, आठ तो आ ही चुका है, बस आठ का उससे गुणा करना है सर। तो कितना हो गया पिचहत्तर इधर और ऊपर का कितना है उनतीस, तो पिचहत्तर और उनतीस मतलब एक सौ चार, आठ चौक बत्तीस, फिर तीन और फिर ये आठ, आठ सौ बत्तीस रुपए मिल रहे हैं इसके, छह सौ रुपए मिल रहे हैं इसके, तो दोनों का अंतर कितना है दो सौ बत्तीस का, दो सौ बत्तीस मतलब सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79 की। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 79 देखिए।
79 आपको कह रहा है किसी राशि पर दो वर्ष के लिए चार प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज प्रति वर्ष संयोजित एक सौ दो रुपए है। इस राशि पर उतने ही समय के लिए और उसी ब्याज की दर से साधारण ब्याज क्या होगा? चलिए देख लेते हैं। दो वर्ष के लिए चार प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना एक सौ दो रुपए है। तो पहले तो वो राशि निकालते हैं कि वो राशि कितनी है, प्रिंसिपल कितना है, वो हम जरा देखते हैं, निकालते हैं प्रिंसिपल। चलिए तो आपको दे रखा एक सौ दो रुपए चक्रवृद्धि ब्याज, मूलधन पता नहीं है, एक सौ चार ये सौ, ये कॉमन ले रखा आपने प्रिंसिपल, तो दो साल है तो ये लीजिए, ठीक है, इसको अंदर ही अंदर कर सकते हैं पच्चीस और ये कितना छब्बीस, तो ये एक सौ दो है, प्रिंसिपल अभी निकाल लेते हैं, पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस, ये भी माइनस छह सौ पच्चीस, छब्बीस का स्क्वायर हम कर लेते हैं कितना सिक्स सेवन सिक्स, तो छह सौ पच्चीस और एक सौ दो तो गुणा हो जाएंगे और जो इनका डिफरेंस है वो नीचे लग जाएगा, जो कि कितना है, ये छह सौ छिहत्तर है, ये छह सौ पच्चीस है, तो पच्चीस और पच्चीस पचास और ये कितना इक्यावन, फिफ्टी वन, ये चला गया कितना दो बार, तो छह सौ पच्चीस का डबल कर लिया तो छह सौ का बारह सौ और ये कितना पच्चीस पच्चीस पचास, तो बारह सौ पचास। प्रिंसिपल आ गया आपके पास बारह सौ पचास रुपए। अब प्रिंसिपल बारह सौ पचास रुपए आ चुका है। बारह सौ पचास रुपए प्रिंसिपल लेकर आपको चार प्रतिशत जो दिख रहा है वही आपको रेट फिर से काम में लेनी है और समय वही दो साल लेना और एस आई निकालना है। तो ये चार, ये दो और ये बटा में सौ, कुछ कैंसिल हो रहा है, बिल्कुल कैंसिल हो जाएगा। चार से ये गया पच्चीस, पच्चीस से ये गया और आंसर आ गया सौ रुपए, जो कि मैं देख सकता हूं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ये था क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। बात करते हैं एट जीरो एटी की। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर अस्सी, देखिए क्वेश्चन नंबर अस्सी आपको कह रहा है किसी धनराशि का पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दो सौ छियालीस रुपए है, उसी धनराशि का छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो वो राशि निकालते हैं पहले। सेम क्वेश्चन है जो अभी किया था, ठीक है। दो सौ छियालीस रुपए ब्याज है तो ब्याज हो गया आपका, मूलधन तो बाहर आ गया एक सौ पांच बटा सौ स्क्वायर माइनस का ये एक, ये अंदर ही अंदर हो गया बीस और ये इक्कीस। तो मैं देख सकता हूँ दो सौ छियालीस है, बीस का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा चार सौ और ये माइनस में इधर जाएगा चार सौ, इक्कीस का स्क्वायर करेंगे चार सौ इकतालीस।
चार सौ इधर आ जाएगा, दो सौ छियालीस गुणा चार सौ, ये प्रिंसिपल है, चार सौ इकतालीस में से चार सौ गया तो कितना बचा, इकतालीस। ठीक है, छह से कर लेते हैं, ये छह से जा रहा है, छह चौक चौबीस सौ, तो प्रिंसिपल आ गया कितना, ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज, चौबीस सौ रुपए। अब ये जो चौबीस सौ रुपए आपके पास प्रिंसिपल आया है वो हमें काम में लेना है simple interest के लिए छह प्रतिशत के हिसाब से तीन वर्ष का। छह का तीन से अठारह, चौबीस और अठारह का गुणा कर दीजिए, आंसर मिल जाएगा। आठ चौक बत्तीस, पीछे दो आ रहा है तो पीछे दो केवल और केवल चार सौ बत्तीस में ही आ रहा है, तो वही आंसर है, आगे गुणा करने की जरूरत नहीं है। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर 8080। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 81 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.